Hey guys, welcome back to my channel. Friend, I hope आप सब अच्छे से होंगे। सो, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ अपनी खुद की डिज़ाइन की हुई साड़ी। आप सभी जानते हैं कि मैं अपनी मोस्टली साड़ी जो पहनती हूँ मैं खुद से डिज़ाइन करती हूँ। तो ये एक और पार्ट है जिसमें मैं आज आपके साथ टू साड़ी शेयर करने वाली हूँ जो कि मैंने रेडी की हैं। इनका फैब्रिक और ये कितने रुपए मीटर पे मैंने इनका फैब्रिक लिया है ये सब ऑलरेडी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। जिन्होंने मेरा वीडियो नहीं देखा है वो चेकआउट कर सकते हैं कि मैं किस मार्केट से शॉपिंग करती हूँ। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को चेकआउट करिएगा, पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो पसंद आता है, ज़रा सा भी हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। और आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरी इंस्टा आईडी मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगी। सो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ अपनी फर्स्ट साड़ी। सो मेरी ये फर्स्ट साड़ी है और मैं आज इस वीडियो में आपको ये भी बताने वाली हूँ कि मैं आ, मतलब इस वीडियो के बाद मेरे पास बहुत सारे कमेंट आने वाले हैं कि आप झूठ बोलते हो, इतना सस्ता फैब्रिक नहीं मिलता है। तो मैं पहले ही आपको बता दूं कि ये फैब्रिक मुझे क्यों सस्ता पड़ता है और मैं कैसे लेती हूँ इन्हें। तो ये जो फैब्रिक है ये दो टुकड़ों में था, मैं स्क्रीन पे लगा दूंगी, आप मतलब <laughs> यकीन नहीं करोगे इसलिए तो मैं इसको स्क्रीन पे लगा दूंगी। ये मेरा जो फैब्रिक था ये दो टुकड़ों में था। I think एक जो टुकड़ा था वो थ्री मीटर का था और एक टू पॉइंट फाइव मीटर का था। तो ये जो दो टुकड़े थे इसको मैंने जोड़ के एक साड़ी बनाई है और इसमें मैंने ज़्यादा कुछ नहीं किया है because जो ऑर्गेन्जा साड़ी होती है उनमें अगर नीचे के साइड लेस वगैरह अटैच कर दो तो जो प्लीट्स बनाते हैं वो अच्छे से नहीं बनती हैं। तो इसमें मैंने पल्लू पे ये वाली लेस लगाई है जो कि मुझे काफ़ी अच्छी लगी और इस साड़ी पे भी बहुत ही अच्छी लग रही थी। तो इससे क्या है, ये इसका जो पल्लू है वो थोड़ा सा हैवी हो जाएगा और इसका जो लुक है वो भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये है इसका पल्लू। पल्लू पे मैंने ये वाली लेस लगाई है। ये लेस मेरे को पड़ी है सिक्सटी रुपीज़ मीटर पे। तो इसमें मैंने टू मीटर ले लिया था कि अगर मैं ब्लाउज़ स्टिच कराऊँ तो मैं भी उसमें मैं कुछ डिज़ाइन डलवा दूँगी, तो मैंने ये टू मीटर ले लिया था। मैं आपको दिखाती हूँ कि जो मैंने साड़ी ज्वाइंट करी है वो कैसे की है। ये देखिए, ये ज्वाइंट है और ये ज्वाइंट जो है वो हमारी जो फ्रंट प्लेट होती हैं उसके अंदर आ रहा है, बिल्कुल भी दिखेगा नहीं आपको। ट्राई ऑन हॉल में दिख जाएगा कि ये साड़ी बिल्कुल भी नहीं लग रही है कि ये दो टुकड़ों से बनी है। तो इस तरह से मैंने इन दो टुकड़ों को जोड़ के एक साड़ी रेडी की है और इसमें मैंने ऊपर इंटरलॉक कराया है। यहाँ पे ऊपर थोड़ा सा थ्रेड निकल रहे थे तो इस वजह से मैंने इस पे यहाँ पे इस तरह का इंटरलॉक कराया है। ये सेम थ्रेड से करवाया है, सेम कलर के, तो अलग से इसमें नहीं दिख रहा है। और वो जो तार से इंटरलॉक करते हैं उससे आप मत कराइएगा because फिर वो जब आप प्लीट्स बनाते हो तो अच्छे से नहीं बनती है।
तो इस वजह से मैंने जो धागा होता है उसी से इसमें इंटरलॉक करवाया है। बाकी पूरी साड़ी में मैंने कुछ भी नहीं किया है। ये लेस लगाई है और फॉल लगाया है और ये मेरी साड़ी रेडी हो गई है। और इसका फैब्रिक मुझे पड़ा था 200 का और इस पर मैंने ये सिक्सटी रुपीज़ की लेस लगाई है जो कि इसमें वन मीटर ही यूज़ हुई है। तो आप देख सकते हैं मेरी ये 260 की साड़ी रेडी हो गई है। और अब आप लोग कमेंट करेंगे कि इतना सस्ता फैब्रिक कहाँ मिलता है। तो मैं मार्केट का नाम पहले भी बता चुकी हूँ, लखनऊ महानगर में मार्केट लगती है, वेडनेसडे मार्केट, तो आप वहाँ से ले सकते हैं। और ये फैब्रिक मुझे सस्ता क्यों पड़ा, because ये जो उनके पास बहुत बड़ा बड़ा मतलब पूरा थान होता है, तो उसमें जो लास्ट में फैब्रिक दो मीटर तीन मीटर बच जाता है तो वो जो फैब्रिक होता है वो कम रेट में लगा देते हैं, इस वजह से ये फैब्रिक सस्ता मिलता है। बाकी इस ऑर्गेन्जा फैब्रिक की क्वालिटी इतनी ज़्यादा अच्छी है, ये देखिए बहुत ही प्यारी साड़ी लग रही है और इसका फैब्रिक बहुत ही प्यारा है। सेम ऐसी ही साड़ी मैंने ऑनलाइन देखी है जिसमें कुछ भी नहीं है, सेम ऐसी ही प्लेन साड़ी है। मैं स्क्रीन पे लगा दूंगी उसका इसका प्राइस I think fifteen hundred है, तो मुझे उसके अकॉर्डिंग मेरी ये वाली साड़ी काफ़ी अच्छी लगी। नेक्स्ट मेरी जो साड़ी है उसका फैब्रिक इतना अच्छा था कि मुझे मतलब उस साड़ी में कुछ और करने की नीड नहीं लगी। कोई भी साड़ी हम दो तीन बार ही पहनते हैं, उससे ज़्यादा नहीं पहनते हैं, तो इस वजह से मैं किसी भी साड़ी में बहुत ज़्यादा पैसा नहीं इन्वेस्ट करती हूँ। तो ये वाली जो साड़ी है, ये साड़ी अपने आप में ही इतनी खूबसूरत है कि इसमें कुछ लगाने की मुझे ज़रूरत नहीं थी, बट मैंने थोड़ा सा इसमें भी एक्सपेरिमेंट कर लिया है। ये साड़ी बहुत ही प्यारी है, इस पर इस तरह का पूरा इसमें जरी वर्क है जो सेल्फ डिज़ाइन दी हुई है, इसमें इस तरह की लीव्स बनी है और जो इसका बेस है वो प्रिंटेड है, जॉर्जेट फैब्रिक पे है ये पूरी साड़ी। सो ये साड़ी का जो फैब्रिक था वो 6.5 मीटर था और ये मुझे मिल गया था 300 में। तो इसमें जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था वो मैंने कट करके पल्लू में इस तरह की फ्रिल बना के लगाई है, ये देखिए। और ये वाली लेस मेरे पास पड़ी थी तो मैंने इसे अटैच कर दिया है और इसके लिए मैंने मार्केट से कुछ भी नहीं लिया है। तो ये 300 की मेरी साड़ी और इसका जो फैब्रिक बचा हुआ है वो ये ये फैब्रिक बचा है। तो इसमें मेरा ब्लाउज़ स्टिच तो हो जाएगा, बट मैं सेम कलर का ब्लाउज़ नहीं स्टिच कराने की सोच रही हूँ। तो आप बताइएगा कि मैं ये वाला सेम इसका ब्लाउज़ स्टिच कराऊँ या फिर मैंने इसके लिए ये फैब्रिक लिया है। तो मुझे लग रहा है कि इसके साथ प्लेन ब्लाउज़ काफ़ी अच्छा लगेगा, because ये भी साड़ी काफ़ी ज़्यादा मतलब जगमग जगमग है, तो ब्लाउज़ थोड़ा सा आ, सटल होना चाहिए। इस वजह से मुझे लग रहा है इसके साथ ये वाला ब्लाउज़ मैं रेडी कराऊं। ब्लाउज़ अभी मेरे नहीं रेडी हुए हैं तो मैं इसको किसी और ब्लाउज़ के साथ आपको पहन के दिखाऊंगी, तो आप बताइएगा कैसी लग रही है। इसमें मैंने, मैं आपको दिखाती हूँ, इसमें मैंने फॉल कराई है और ये फ्रिल खुद से लगाई है। इसमें मुझे कहीं टेलर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। बहुत ही सिंपल है। पतली पतली मैंने ये दो पट्टी काटी थी जो इसमें मैंने स्टिच कर दी है और यहाँ पे इसमें मैंने पीको करा दिया है, जिससे इस तरह का जो लुक आ रहा है काफ़ी अच्छा आ रहा है। तो ये मेरी साड़ी रेडी हो गई थ्री हंड्रेड में, इसमें फॉल किया है और ये फ्रिल लगाई है, बाकी एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं किया है। Because ये साड़ी काफ़ी हैवी ऑलरेडी लग रही है तो इसमें कुछ लेस वगैरह ज़्यादा अटैच करने की मुझे नीड नहीं लगी, इस वजह से मैंने इसमें नहीं लगाया है। और इस साड़ी के लिए मैंने ये वाला ब्लाउज़ लिया है, तो ये काफ़ी अच्छा लगेगा, कंट्रास्ट है, थोड़ा सा लाइट है और इस पर जो ये थ्रेड हैं सेम कलर के हैं, तो मैंने ये वाला ब्लाउज़ इसके लिए लिया है। दोनों ब्लाउज़ अभी मैंने स्टिच के लिए नहीं दिए हैं, अब मैं इन्हें स्टिच करवाऊंगी। सो, अभी मैंने ये दो साड़ी रेडी की हैं और अभी काफ़ी साड़ियां हैं जो मुझे रेडी करनी हैं, तो वो मैं वीडियो आपके साथ जैसे जैसे मैं रेडी करूंगी वैसे वैसे मैं आपके साथ शेयर करूंगी। सो, वीडियो के लास्ट में मैं अपनी कुछ ये शॉपिंग ऐड करने वाली हूँ जो कि मैंने जूक से मंगाए थे और जूक के प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है और काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हैं, तो मुझे लगा मुझे भी मंगाने चाहिए। तो मैंने ये एक बैग मंगाया है because मैं मम्मी हूँ तो <laughs> मेरे को कहीं भी जाना होता है तो मतलब मेरे बैग में काफ़ी सारा सामान होता है। बच्चे की बॉटल होती है, उनका कुछ खाने का आइटम होता है, उनके कुछ टॉय होते हैं, हम कहीं भी जा रहे हैं कुछ अपना पर्सनल हमारा सामान होता है, मेकअप का होता है, मोबाइल होता है, पैसे होते हैं। तो इस वजह से मुझे जो बैग होते हैं, मेरे जो बैग होते हैं वो बड़े होते हैं साइज़ में। तो मुझे ये जूक का बैग काफ़ी टाइम से मंगाना था, तो ये मैंने मंगाया है। तो ये देखने में मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है और बहुत ही सिंपल सोवर सा बैग है। अगर आप ऑफिस गोइंग हैं या फिर आप कॉलेज गोइंग हैं या फिर आप मम्मी हैं तो भी आपके लिए ये बैग जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, because इसका जो इसमें जो स्पेस है काफ़ी ज़्यादा है, तो इसमें आपका काफ़ी सारा सामान आ जाएगा। जैसे कि आप ऑफिस गोइंग हैं तो आपका लंच बॉक्स है, आपकी वाटर बॉटल है, आपका लैपटॉप है, आपके फ़ोन का चार्जर, लैपटॉप का चार्जर, सब कुछ इसमें आ जाएगा। तो मैं आपको पहले ये दिखाती हूँ। ये जो इसमें फैब्रिक यूज़ किया है ये जूट का फैब्रिक है जिसपे पूरा फ्लावर प्रिंट है। इनके जो प्रिंट होते हैं बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट होते हैं और हर बैग में अलग-अलग प्रिंट होता है, बहुत ही अट्रैक्टिव प्रिंट होते हैं इनके। और यहाँ पे जो ये इनका लेदर यूज़ है ये वैगन लेदर है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का ये लेदर यहाँ पे यूज़ किया हुआ है। यहाँ पे इसमें जूक ये ब्रांड का नेम लिखा हुआ है और ये जो लूप हैं ये मेटेलिक हैं।
और इसमें मैं आपको पेन करके दिखाती हूँ। ये जो ज़िप है ये मेटेलिक ज़िप है, इसमें आपको वन कंपार्टमेंट मिलता है और इसके अंदर आपको ये लैपटॉप के लिए अलग से कंपार्टमेंट मिलता है। इसमें बहुत सारा पेपर था, बहुत ही अच्छे से पैक होके ये आया था। मैंने इसे फटाफट से खोल दिया <laughs> बिकॉज मुझे इसी वीडियो में से ऐड करना था। उसके बाद आपको इस साइड आप अपना लंच बॉक्स, वाटर बॉटल, अपना चार्जर, अम्ब्रेला, मतलब ये सब रख सकते हैं। यहाँ पे आप अपना फ़ोन रख सकते हैं, पेन रख सकते हैं, जो कार्ड है वो आप रख सकते हैं। तो स्पेस के लिए ये काफ़ी अच्छा बैग है और बहुत ही डिसेंट सिंपल सा बैग है। ये क्वालिटी वाइज बहुत ही अच्छा बैग है। सो अगर आपको ये वाला बैग पसंद आता है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप मेरा coupon code यूज़ करेंगे तो आपको 12% का डिस्काउंट मिलेगा। बाकी बैग की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। सो इसके बाद मैं स्लिंग बैग मंगाने वाली हूँ बिकॉज स्लिंग बैग भी काफ़ी यूज़ में आते हैं। नेक्स्ट मैंने एक फुटवेयर मंगाई है जूक की। इसकी पैकेजिंग मुझे काफ़ी अट्रैक्टिव लगी। इसका जो बॉक्स है काफ़ी सुंदर सा है। ये है इसका बॉक्स और इसकी मैंने पॉलीथीन वगैरह सब निकाल दी है। और ये देखिए मैंने ये वाली फुटवेयर मंगाई है जो कि काफ़ी डिफरेंट है और इसे आप जीन्स पे पहनो, सूट पे पहनो, किसी पे भी पहनो, काफ़ी अच्छी लगेगी। इनके प्रिंट आप देखिए कितने प्यारे लगते हैं। ये जूट वाले फैब्रिक से बने हुए हैं और ये जो ब्रांड है मेड इन इंडिया है, तो इसको हमें प्रमोट करना चाहिए। और इनके जो हैंडमेड बैग होते हैं, फुटवेयर होते हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। ये देखिए इनका प्रिंट, ये फोम है, काफ़ी अच्छा है, पहनने पे काफ़ी कंफर्टेबल लगेगा। तो ये वाली एक फुटवेयर मंगाई है। तो आपको कोई भी प्रोडक्ट पसंद आता है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आई होप आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.